Jeevan Utsah news की आज दिन भर की 10 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है।
देश में 5G internet सेवा शुरू, 4G से 10 गुना ज़्यादा स्पीड। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज भारतीय मोबाइल सम्मेलन के छठे संस्करण के उद्घाटन के साथ ही देश में 5G सेवाओं का भी शुभारंभ किया। आईएमसी 2022 का आयोजन पहले से 4 अक्टूबर तक न्यू डिजिटल यूनिवर्स विषय के साथ किया जा रहा है। श्री मोदी द्वारा चुनिंदा तेरह शहरों में लॉन्च किया जाएगा। 5G अगले कुछ वर्षों में पूरे देश को कवर करेगा। हिमाचल की बिड बिलिंग घाटी में बड़ी पैराग्लाइडिंग प्रतियोगिता पर असमंजस। पैराग्लाइडिंग के लिए विश्व प्रसिद्ध बिड बिलिंग घाटी में इस पैराग्लाइडिंग सीजन में किसी भी प्रतियोगिता के आयोजन को लेकर संशय की स्थिति है। अक्टूबर और नवंबर माह में संभावित चुनाव आचार संहिता के कारण पर्यटन विभाग की ओर से किसी भी प्रतियोगिता का आयोजन होता हुआ नहीं दिख रहा है। शिमला में छराबड़ा के पास ग्रीन वैली के ट्रक कार पर पलटा। शिमला के ढली थाना अंतर्गत छराबड़ा के पास हसन वैली में शनिवार सुबह एक दर्दनाक सड़क हादसा हो गया। यहां सेब से भरा ट्रक अनियंत्रित होकर कार पर पलट गया। इस दर्दनाक हादसे में कार में सवार दो लोगों की मौत हो गई। पुलिस की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद शवों को कार से बाहर निकाला और पोस्टमार्टम के लिए आईजीएमसी भेज दिया। राजधानी शिमला में हिमाचल भाजपा के मीडिया सेंटर का शुभारंभ। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा विधायक के मोड में नजर आ रही है। राजधानी शिमला में हिमाचल भाजपा ने मीडिया सेंटर का शुभारंभ किया। इस दौरान हिमाचल बीजेपी के अध्यक्ष सुरेश कश्यप और मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के ओएसडी महेंद्र धर्मानी मौजूद रहे। इस दौरान उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि इस मीडिया सेंटर से प्रदेश भर की गतिविधियों का संचालन किया जाएगा। मुख्यमंत्री आवास के बाहर हंगामा, बिना परमिशन धरने पर बैठे दो लोग। राजधानी शिमला स्थित हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के आधिकारिक आवास ओकओवर के बाहर मौके पर तैनात पुलिसकर्मियों के हाथ पैर उस समय फूल गए जब संजौली के दो लोग बिना परमिशन मुख्यमंत्री आवास के बाहर आकर धरने पर बैठ गए। शिमला के ढली उपनगर में टायर पंचर की दुकान चलाने वाले सुदेश कुमार की दुकान का रास्ता डंगा लगने की वजह से बंद हो गया। इससे पहले भी वे शिमला उपायुक्त कार्यालय और मुख्यमंत्री कार्यालय के बाहर धरने पर बैठ चुके हैं। भाजपा ने तैयार किया खरीद फरोख्त का मॉडल, लोकतंत्र के लिए ऐसी व्यवस्था खतरा, नरेश चौहान। हिमाचल कांग्रेस के उपाध्यक्ष नरेश चौहान ने भारतीय जनता पार्टी पर कांग्रेस विधायकों की गलत तरीके से खरीद फरोख्त करने की कोशिश के आरोप लगाए हैं। नरेश चौहान ने कहा कि भाजपा ने लोकतंत्र की हत्या करते हुए प्रदेश भर में खरीद फरोख्त का मॉडल तैयार किया है। उन्होंने कहा कि भाजपा जनता पार्टी जानती है कि पाँच साल में कोई विकास कार्य नहीं किए हैं।
कांग्रेस उपाध्यक्ष महेंद्र चौहान ने उठाए कांग्रेस के सर्वे पर सवाल, दोबारा सर्वे करवाने की मांग। कांग्रेस के पूर्व विधायक सुभाष मंगलेट के बाद अब कांग्रेस के ही वरिष्ठ नेता और उपाध्यक्ष महेंद्र चौहान ने पार्टी सर्वे पर सवाल खड़े किए हैं और सर्वे को फर्जी करार दिया है। उन्होंने कहा कि इस बार विधानसभा चुनाव के लिए आवेदन किया, लेकिन बड़ी हैरानी की बात है उनका नाम पैनल में शामिल तक नहीं किया गया। ऐसे में उन्होंने कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी और प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह से शिमला शहर सीट पर दोबारा सर्वे करवाने की मांग की। चुनावी समय में जोर पकड़ रही पेंशन बहाली की मांग, प्राथमिक शिक्षक संघ ने सीएम को भेजा ज्ञापन। पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर आज राजकीय प्राथमिक शिक्षक संघ सिरमौर ने डीसी सिरमौर के जरिए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को ज्ञापन भेजा। राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ जिला सिरमौर के अध्यक्ष कल्याण सिंह नेगी ने बताया कि नई पेंशन योजना कर्मचारी के हित में नहीं है। ऐसे में सरकार से लगातार कर्मचारियों द्वारा पुरानी पेंशन बहाली की मांग की जा रही है। पुलिस के एसआई पद के लिए आयु सीमा दो वर्ष बढ़ाने की मांग, एसआई के उम्मीदवारों ने एडीसी के माध्यम से सरकार को भेजा मांग पत्र। पुलिस के एएसआई पद के लिए अधिकतम आयु सीमा में दो वर्ष की छूट देने की मांग को लेकर उम्मीदवारों ने एडीसी सिरमौर मुनेश कुमार यादव के माध्यम से सरकार को मांग पत्र भेजा है। उम्मीदवारों का कहना है कि कोरोना के दौरान जिस प्रकार पुलिस कांस्टेबल भर्ती में दो वर्ष की आयु सीमा में छूट दी गई थी, उसी प्रकार एएसआई के उम्मीदवारों को भी अधिकतम आयु में दो वर्ष की छूट दी जाए। हिमाचल में मानसून पड़ा कमजोर, प्रदेश में इस दिन से बारिश के आसार। HIMACHAL PRADESH में तीन दिन मौसम साफ रहने के आसार है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश में तीन अक्तूबर तक मौसम साफ रहने के आसार है। चार अक्तूबर से प्रदेश के कई भागों में बारिश होने का पूर्वानुमान है। वहीं आज राजधानी शिमला सहित प्रदेश के अन्य क्षेत्रों में धूप खिली हुई है। इससे तापमान में भी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। प्रदेश में बीते पाँच दिनों से मानसून कमजोर पड़ गया है।